Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज की इस वीडियो में हम सिंपल सा एक Neck Design बनाएंगे और इस Neck Design को बनाने के लिए हम silver कलर के गोटे का इस्तेमाल करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले गले की कटिंग करनी है। तो गले की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर पेस्टिंग वाली बुकरम ली है और मैं गले की चौड़ाई ले रही हूँ साढ़े तीन इंच और लंबाई ले रही हूँ तकरीबन आठ इंच। आप गले की लंबाई और चौड़ाई अपने मेजरमेंट्स के हिसाब से ले सकते हैं। तो इस तरह से रेक्टेंगल ड्रॉ करने के बाद अब हम इसके बीच में गले की शेप ड्रॉ करेंगे। तो गले की शेप ड्रॉ करने के लिए नीचे से हमें 1.5 इंच ऊपर की तरफ निशान लगाना है और यहाँ से तकरीबन हाफ इंच अंदर की तरफ निशान लगाना है। अब इस तरह से एक छोटा सा वी शेप हमें यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है और अब इस वी शेप के ऊपर हमें एक राउंड गला इस तरह से ड्रॉ करना है। तो इस तरह से गला ड्रॉ करने के बाद अब हम इस गले की कटिंग कर लेंगे इस तरह से। गले की शेप आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी बना सकते हैं, जैसे कि राउंड या स्क्वायर या फिर जो भी शेप आपको पसंद हो। तो इस तरह से गले की कटिंग करने के बाद अब हम एक कपड़े के ऊपर गले को चिपका लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे। अब गले के design का पैनल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कपड़े की एक पट्टी ली है और इसे मैंने फ्यूज़ पेपर के साथ चिपका दिया है। इसकी लंबाई मैंने ली है तेरह इंच और चौड़ाई साढ़े पाँच इंच। अब इस पट्टी को बीच में से काट देंगे और इसके ऊपर चौक की हेल्प से इस तरह डायगोनल लाइंस ड्रॉ करेंगे। इन लाइंस के बीच में मैं उतनी ही दूरी रख रही हूँ जितनी इंची टेप की चौड़ाई है। आप लाइंस के बीच में गैप कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। लाइंस हमें चौक से ही ड्रॉ करनी है, पेन या पेंसिल से नहीं, क्योंकि चौक से ड्रॉ की गई लाइंस दूसरे कपड़े पर इजीली ट्रांसफ़र हो जाती हैं। तो इस तरह से हमें दूसरी पट्टी पर इस पट्टी को रखना है और टैप करना है ताकि ये चौक की डस्ट दूसरी तरफ ट्रांसफ़र हो जाए। तो इस तरह से हल्का हल्का ये पैटर्न दूसरी तरफ ट्रांसफ़र हो गया है और अब हम चौक से इसको अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे और अब हम इसके ऊपर ये गोटा लगाएंगे। तो जहाँ जहाँ पर हमने चौक से लाइंस ड्रॉ की थी उसके ऊपर हमें इस गोटे को सिल देना है। मैं इसके ऊपर design बनाने के लिए silver कलर का गोटा इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इस कपड़े में पहले से ही silver कलर की लाइंस थी। तो इस तरह से silver कलर के गोटे से हमें सभी चौक से ड्रॉ की गई लाइंस को कवर कर देना है और अच्छे से सिल देना है। गोटे को सिलते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें बहुत बारीक बखिए से सिलाई नहीं लगानी। प्रेशर फुट को आप तीन नंबर पर सेट करके आ, सिलाई लगाकर ये गोटा अटैच कर सकते हैं, जिससे गोटा कटेगा भी नहीं। तो इस तरह से दोनों पट्टियों पर मैंने गोटे को अच्छे से अटैच कर लिया है।
ये देखिए। तो इस तरह से दोनों पट्टियाँ मैंने रेडी कर दी हैं और अब हम इन्हें आपस में जोड़ेंगे। इन्हें जोड़ने के लिए मैंने ये जालीदार Lace ली है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। ये Lace मैं कमीज़ के घेरे और बाजू पर भी लगा रही हूँ, इसलिए मैंने इस Lace को गले पर भी अटैच किया है। लेकिन अगर आपके पास इस तरह की Lace अवेलेबल नहीं है तो आप बिल्कुल इसे स्किप कर सकते हैं और दोनों पट्टियों को ऐसे ही आपस में जोड़ सकते हैं। तो इस तरह से अब हम इस Lace को सीधा कर देंगे और दूसरी पट्टी को भी इसके ऊपर अटैच करेंगे। अटैच करते हुए हमें गोटे के डायरेक्शन का ध्यान रखना है और इस तरह से दोनों पट्टियों को Lace के साथ जोड़ देना है। किनारे पर इस तरह से सफाई से सिलाई लगानी है और अब इसको सीधा करेंगे और इसके ऊपर एक टॉप स्टिच लगाएंगे इस तरह से। धागा बिल्कुल मैचिंग होना चाहिए टॉप स्टिच लगाते हुए। तो इसी तरह से मैंने दूसरी तरफ भी टॉप स्टिच लगा दिया है और ये पैनल बनाकर तैयार कर दिया है। अब हम साइड से पैनल का कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और एक कच्चा टांका लगाएंगे। इस तरह से तकरीबन आधा आधा इंच कपड़ा हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और कच्चा टांका लगाएंगे जो कि हम design पूरा होने के बाद निकाल देंगे। तो इस तरह से पैनल को रेडी करने के बाद अब हम कुर्ती के फ्रंट हिस्से पर गले को रखेंगे और गले की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो इस तरह से अब हम जो गले की लंबाई है उसे अच्छे से यहाँ पर ट्रेस कर देंगे और अब इस निशान के हिसाब से ही हम पैनल को इसके ऊपर सिलेंगे। तो जो हमने निशान लगाया था उससे तकरीबन एक इंच ऊपर रख के हमें इस पैनल को सिलना है, ताकि जब हम इसके ऊपर रख कर गला बनाएं तो ये पैनल के धागे बाहर को नज़र ना आए। पैनल को अटैच करते हुए सबसे पहले हमें सेंटर में सिलाई लगानी है ताकि पैनल बिल्कुल सीधा और बीच में ही अटैच हो। अब हम इस तरह का silver गोटा लेंगे, इसे समोसा Lace भी कहा जाता है, और इसे हम दबा के इस तरह से अटैच करेंगे पैनल के चारों तरफ। इस Lace की किनारी को हमें पैनल के नीचे दबा देना है और बाहर सिर्फ जो समोसे वाले ट्रायंगल्स हैं वही नज़र आने चाहिए इस तरह से। बहुत ही सफाई से और केयरफुली हमें दबाकर Lace को अटैच करना है। Lace को अटैच करते हुए पैनल बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं होना चाहिए और बल नहीं पड़ने चाहिए। अगर आप बिगिनर हैं तो आप पहले कच्चा टांका लगाकर इस Lace को पैनल के साथ अटैच कर लीजिए और उसके बाद ही पैनल को कुर्ते के ऊपर अटैच कीजिएगा।
अगर सिलाई करते हुए थोड़े बहुत बल आ भी जाते हैं तो आप हल्का सा पानी लगाकर उसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे बल गायब हो जाएंगे। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि सिलाई करते हुए कम से कम बल आएँ। तो इस तरह से पैनल को मैंने अटैच कर दिया है और अब हम इसके ऊपर गला बना देंगे। तो जैसे हम बेसिक गला बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें बुकरम के साथ साथ सिलाई लगाकर इस गले को बिल्कुल सेंटर में बना लेना है। तो ये देखिए, गला मैंने यहाँ पर बना दिया है और अब मैं इसके ऊपर एक और लेयर लगाऊंगी गोटे की, इस तरह से। यहाँ पर मैं इस गोटे को दबाकर नहीं लगा रही हूँ, गले के ऊपर ही मैं इस गोटे को अटैच कर रही हूँ इस तरह से। जब भी आप गोल गले पर लगाने के लिए कोई लेस लें तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि लेस थोड़ी सी फ्लेक्सिबल हो और घूमकर इजीली लग जाए। इस तरह का गोटा किसी भी गले की शेप पर आप इजीली लगा सकते हैं क्योंकि ये बहुत चौड़ा नहीं होता और घुमावदार एरियाज़ में बहुत इजीली अटैच हो जाता है। तो इस तरह से इस गोटे को मैंने गले के ऊपर अटैच कर दिया है और अब हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे और एक्स्ट्रा धागे काट लेंगे। और ये देखिए, गले का ये design हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसके ऊपर वाइट कलर के बटन्स भी लगा लूँगी जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये सिंपल सा नेक डिज़ाइन पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.